क्यों चर्चा में है बागेश्वर धाम के युवा संत, कौन है पंडित धीरेन्द्र शास्त्री, कैसे जान लेते हैं मन की बात। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री आजकल अपनी रामकथा और दिव्य दरबार को लेकर बहुत चर्चित हो रहे हैं। कुछ एक विवादित बयानों को लेकर भी उनकी चर्चा हो रही है। कहते हैं कि वे उनके दादाजी की तरह छतरपुर के एक गांव गड़ा में बालाजी हनुमान मंदिर के पास दिव्य दरबार लगाने लगे। उनके लोग इस दरबार के वीडियो को सोशल मीडिया पर पोस्ट करते थे। धीरे धीरे वे सोशल मीडिया के माध्यम से वे बाबा बागेश्वर के नाम से प्रसिद्ध होने लगे। एक लड़की अपना दर्द पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री से शेयर करते नजर आ रही है। वहीं वीडियो में लड़की के पिता भी मौजूद होते हैं। लड़की अपनी शादी को लेकर परेशान है और वह धीरेन्द्र शास्त्री से अपना दर्द बयां कर रही है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं लोग भी इस वीडियो पर जमकर अपना रिएक्शन दे रहे हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि एक लड़की अपने पिता के साथ बागेश्वर धाम पहुंची है। इसके बाद वो पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के सामने अपना दर्द सुनाती है। लड़की कहती है कि उसकी शादी तय हुई थी, लेकिन अब उसका मन शादी का नहीं कर रहा है। इसके बाद पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री उसके पिता से कहते हैं कि लड़की स्ट्रेस में पहुंच जाएगी, कुछ ऐसा कारण है कि हम आपको नहीं बता सकते। सामने वाला परिवार हाईफाई तो है, लेकिन बालिका का मन नहीं है। हमारे हिसाब से बात बदल दी जाए, ये शादी रोक दी जाए। इसके बाद लड़की के पिता भी मान जाते हैं। सोशल मीडिया पर ये वीडियो जमकर शेयर किया जा रहा है। वीडियो पर लोग जमकर रिएक्शन भी दे रहे हैं। लोगों का कहना है कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का कहना सही है, अगर लड़की नहीं चाहती तो उसकी शादी नहीं होनी चाहिए। बता दें कि इस वीडियो को अब तक दो लाख से ज्यादा लोग देख चुके हैं। सोशल मीडिया पर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के कई वीडियो वायरल हैं। एक यूजर ने लिखा, पंडित जी की बात में सच्चाई है। एक और यूजर ने लिखा, सही बात है। वहीं एक यूजर ने लिखा, लड़की के मन के बिना शादी नहीं होनी चाहिए। दिव्य दरबार बताया जा रहा है कि उनके दरबार में पहले सैकड़ों लोग अपनी समस्या लेकर आते थे। उन सैकड़ों लोगों में से पंडित धीरेन्द्र शास्त्री जी किसी का भी नाम लेकर उन्हें बुलाते थे और वह व्यक्ति जब तक उनके पास पहुंचता तब तक शास्त्री जी एक पर्चे पर उस व्यक्ति के नाम पते सहित उसकी समस्या लिख लेते और उसी में उसका समाधान भी लिख लेते। लोग आश्चर्य करने लगे कि यह व्यक्ति किस तरह दूर दूर से आए अनजान लोगों को उनके नाम से बुला लेते हैं और कहता है कि आओ तुम्हारी अर्जी लग गई। धीरेन्द्र शास्त्री यही नहीं, लोगों को ये भी बता देते हैं कि उनकी समस्या क्या है, कितनी है और कब से है, उनके पिता का नाम क्या है और बेटे का नाम क्या है। कई मीडिया चैनल वालों ने इस बात की पड़ताल की, लेकिन वो ये रहस्य नहीं जान पाए कि आखिर यह व्यक्ति कैसे लोगों के मन की बात जान लेता है। छोटे से गांव गड़ा में जब सैकड़ों से हजारों और हजारों से लाखों लोग आने लगे तो धीरेन्द्र शास्त्री जी ने दूसरे शहरों में जाकर दिव्य दरबार लगाना प्रारंभ कर दिया। इस पर उनका कहना है कि लाखों लोगों का पर्चा बनाना संभव नहीं, इसीलिए अब हम खुद ही लोगों के पास जाकर उनके शहर में दरबार लगा लेते हैं ताकि लोगों को सुविधा हो। हमारा ये दरबार नि शुल्क है, इसकी में किसी भी तरह से शुल्क नहीं लिया जाता है। मंदिर में या रामकथा से हमें जो भी पैसा मिलता है हम उसे गरीब की बेटियों की शिक्षा और शादी में खर्च करते हैं। रामकथा पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जब धीरे धीरे लोकप्रिय होने लगे तो अब वे रामकथा भी कहने लगे हैं। जगह जगह जाकर वे रामकथा कहते हैं और लोगों को हनुमान जी की भक्ति करने के लिए प्रेरित करते हैं। रामकथा के दौरान ही वे कुछ ऐसे भी बोल जाते थे कि जिससे विवाद उत्पन्न हो जाता है। हाल ही में उन्होंने रामनवमी के जुलूस पर पत्थर फेंके जाने वाली घटना पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए हिंदुओं को कहा कि जाग जाओ और एक हो जाओ, अगर तुम अभी नहीं जागे तो ये तुम्हें अपने गांव में भोगना पड़ेगा। इसलिए निवेदन है कि सब हिंदू एक हो जाओ और पत्थर मारने वालों के घर पर बुलडोजर चलवाओ। हाल ही में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ब्रिटेन गए हैं, जहां उन्होंने ब्रिटिश सांसदों और वहां के भारतीय समुदाय के बीच रामकथा का वाचन किया और प्रवचन दिया है। अब उनकी लोकप्रियता देश में ही नहीं विदेश में भी फैल गई है। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का जन्म 4 जुलाई 1996 में छतरपुर जिले के छोटे से गांव ग्राम गड़ा में हुआ था। वे एक बहुत ही गरीब परिवार से संबंध रखते हैं। खुद धीरेन्द्र शास्त्री अपने के एक दरबार में कहते हैं कि बचपन में उनके पास कभी कभार एक वक्त का भोजन भी नहीं मिलता था। हमारे पिताजी गरीब थे, वे दान दक्षिणा लेकर ही हमारा भरण पोषण करते थे। एक दिन हमने उनसे कहा कि हम भी पढ़ना लिखना चाहते हैं, वृंदावन में जाकर कर्मकांड पढ़ना चाहते हैं। उनके पिताजी के पास उस वक्त एक हजार रुपये नहीं थे। उन्होंने गांव में कई लोगों से उधार रुपए मांगे कि मेरे बेटा पढ़ना चाहता है लेकिन किसी ने उधार नहीं दिया, क्योंकि सभी जानते थे कि यह चुका नहीं पाएगा। हम तब वृंदावन नहीं जा पाए। धीरेन्द्र जी के पिता का नाम राम कृपाल गर्ग और मां का नाम सरोज गर्ग बताया जाता है। उनका एक छोटा भाई और एक बहन है। उनके दादाजी एक सिद्ध संत थे जिनका नाम भगवानदास गर्ग था। वह निर्मोही अखाड़े से जुड़े हुए थे। वे भी दरबार लगाते थे। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने दादाजी को ही अपना गुरु मानते थे। उन्होंने ही उन्हें रामायण और भागवत गीता का अध्ययन करना सिखाया था। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने बड़ी मुश्किल हालातों में आठवीं तक पढ़ाई अपने गांव में की। इसके बाद की पढ़ाई के लिए वे पाँच किलोमीटर पैदल चलकर गंज में जाते थे। वहां से उन्होंने बारहवीं तक की पढ़ाई की और फिर बाद में बीए प्राइवेट किया। लेकिन बाद में हनुमान जी और उनके स्वर्गीय दादाजी की ऐसी कृपा हुई कि उन्हें
दिव्य अनुभूति का एहसास होने लगा और वे भी लोगों के दुखों को दूर करने के लिए दादाजी की तरह दिव्य।
दरबार लगाने लगे। हालांकि नौ वर्ष की उम्र में ही वे हनुमान जी बालाजी सरकार की भक्ति, सेवा, साधना और पूजा करने लगे थे। कहते हैं कि इसी साधना का उन पर ऐसा असर हुआ कि बालाजी की कृपा से उन्हें सिद्धियां प्राप्त हुई। क्या है बागेश्वर धाम? बागेश्वर धाम सरकार छतरपुर के पास गड़ा में बागेश्वर धाम है, जहां पर बालाजी हनुमान जी का मंदिर है। हनुमानी के मंदिर के सामने ही महादेव जी का मंदिर है। मंदिर के पास ही उनके दादाजी का समाधि स्थल और उनके गुरुजी का समाधि स्थल है। यहाँ पर मंगलवार को अर्जी लगती है। अर्जी लगाने के लिए लोग लाल कपड़े में नारियल बांधकर अपनी मनोकामना बोलकर उस नारियल को यहाँ एक स्थान पर बांध देते हैं और मंदिर की राम नाम जाप करते हुए 21 परिक्रमा लगाते हैं। यहाँ पर लाखों की संख्या में नारियल बंधे हुए मिल जाएंगे।